नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल काम की बात पर प्यारे दोस्तों आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा अगर नहीं किया तो प्लीज जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपको हम कहें कि मुआसों की समश्या को दूर करने का उपाए आपके घर में ही मोजूद है तो सायद आपको यकीन नहीं होगा लेकिन यह सच है कि आपकी फ्रीज में रखा टमाटर मुआसों की समश्या को दूर कर सकता है आईए जाने कैसे करें चैरे पर टमाटर का प कोई भी अपने चैरे पर पिंपल्स को पसंद नहीं करता लेकिन मुआसो की समस्या बंद ग्रंथी और रोम के कारण होती है इस समस्या से बचने के लिए आम तोर पर लोग बाजार में मिलने वाले क्लिंजर प्रोडेक्ट खरीते हैं लेकिन अगर हम आपको कहें कि इसका उप टुकड़ा लगाने से आप मुआसों की समस्या से बच सकते हैं आए जाने टुमाटर कैसे प्रयोग करके आप मुआसों को दूर कर सकते हैं तवचा की देख बाल के लिए टुमाटर एक अच्छा गरेलू उपाय है यह फल मुआसों को दूर करने और मुआसों के निसान को क करने में आपकी मदद कर सकता है टामाटर विटामिन से बरपूर होता है इसमें विटामिन A, C, E, K और B6 पाई जाते हैं यह विटामिन ब्रैक आउट को दूर करने और साथ ही तोचा को जरूरी पोशन देने में मदद करता है इसके अलावा टामाटर तोचा के पी एस तर को स आ रहे हैं मौासो के लिए टामाटर के उप्योको सबसे आसान तरीका है इसे इस्तमाल करने के लिए आपको बस इतना करना है कि टामाटर को बीच में से काट कर मौासो पर टामाटर के टुकडे को 3 सेकंड के लिए हलके आज से मसाज करें और मसाज करने के बाद तोचा को करने में असरदार है अगर आप बहुत जल्दी ही में है और मुआसों के लिए असान उपाए करना चाहते हैं तो इस उपाए का चैन आपके लिए हित करोगा अगर आपके पास कुछ मिन्टों की तुलना में अधिक समय है तो आप अब हम जो उपाए बता रहे हैं उसे करें त जल्द ही चुटकारा दिला सकता है इस उपाए को करने के लिए टमाटर के उपर एक एकस का कट लगाएं और टमाटर को कुछ देर के लिए गरम पानी के नीचे रख दें फिर टमाटर के छिलके को अटा लें क्योंकि आपने टमाटर को गरम पानी में रखा है तो इसके छि टमाटर के बीज निकाल दें और छिलका उतार दें पल्प को मेस करके टमाटर का पेस्ट बना लें फिर इस पेस्ट को अपने चैरे पर अन्य मास्की की तरह लगा लें फिर इसे आदे घंटे के लिए सुखने के लिए छोड़ दें और फिर चैरा गुंगने पानी से धो लें आप देखेंगे कि आपको जल्द ही मुआसो जैसी समस्या से चुटकारा मिल जाएगा